जब बिहार में शराबबंदी हुई थी तो विपक्ष को बिहार के राजस्व की अचानक से चिंता होने लग गई थी। कई नेता सामने से शराबबंदी को लेकर सरकार पर हमलावर भी हो गए थे और कहा था कि शराबबंदी से बिहार के राजस्व को काफी नुकसान होगा। ऐसे में अब बिहार सरकार ने कोरोना काल में प्रधानमंत्री मोदी जी की कई बातों को सच कर दिखाया है। मोदी जी ने कहा था कि आपदा को अवसर में बदले और नीतीश जी ने बिल्कुल ऐसा ही कर दिखाया है। शराबबंदी से होने वाले राजस्व की जो भरपाई है वो तो पूरी नहीं की जा सकती, लेकिन अब जब्त किए गए वाहनों से करोड़ों की कमाई जरूर हो जा रही है। जब्त वाहनों को नीलाम करके इतनी राशि जमा हो चुकी है जिसे जानकर आप दंग हो जाएंगे। बताएंगे पूरी खबर, उसके पहले नमस्कार, आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और मैं आपके साथ वंदना। आए दिन बिहार में शराबबंदी के बावजूद भी शराब से भरी गाड़ियां तो कभी ऑटो रिक्शा तो कभी एम्बुलेंस में भरकर शराब की तस्करी की जाती है और कितने बार तो मद्य निषेध विभाग ने इसे पकड़ा भी है। लेकिन अब आप सोचते होंगे कि जो अधिकारी गाड़ियों को अपने कब्जे में लेते हैं उन्हें उसका क्या फायदा होता होगा और वो उसका क्या करते होंगे। तो आपको बता दें, उन जब्त की गई गाड़ियों से करोड़ों रुपए की कमाई होती है और सरकार को उससे काफी ज्यादा फायदा भी होता है। जानकर आपको हैरानी होगी, लेकिन शराबबंदी ने सिर्फ दो महीने में आठ करोड़ की कमाई सरकार को करवाई है। बता दें, आजकल आपने भी देखा होगा जिस तरीके से जोर शोर लगाकर मद्य निषेध की टीम शराब से लदी गाड़ियों को अपने कब्जे में करती है और उसे कब्जे में लेकर गाड़ियों को बेचकर और गाड़ी चालक से जुर्माना वसूलते हुए आठ करोड़ से भी ज्यादा अब कमाई कर चुकी है। जब्त की गई गाड़ियों की नीलामी ऑनलाइन भी शुरू हुई है और साथ ही शराबबंदी कानून में जो संशोधन के बाद जुर्माना वसूलने के वजह से अच्छा खासा कमाई हो जा रहा है। बिहार में जब से शराबबंदी हुई है तभी से नीलामी गाड़ियों की शुरू हुई थी, लेकिन जो पिछले चार से पांच सालों में नीलामी हुई उससे उतना ज्यादा कमाई नहीं हो पाई थी। उससे ज्यादा कमाई अभी हो रही है जब से ऑनलाइन नीलामी शुरू हुई है तब से। एक निजी चैनल की रिपोर्ट के मुताबिक पिछले पांच सालों में सिर्फ चार हजार वाहनों की नीलामी हुई थी, जबकि अप्रैल महीने से वाहनों की ऑनलाइन नीलामी शुरू होने से इसमें काफी ज्यादा इजाफा देखने को मिला है। ऑनलाइन नीलामी के लिए केंद्र सरकार के ई ऑक्शन एमएसटीसी पोर्टल से सेवाएं प्रदान की जा रही है। ऐसे में इसका असर इन दो महीनों में काफी देखने को मिला है। पोर्टल पर बारह हजार से ज्यादा जब्त की गई वाहनों का रजिस्ट्रेशन कराकर उसकी नीलामी की जा रही है, जिससे करीब चालीस लाख रुपए प्राप्त किया गया है। ऐसे में मद्य निषेध टीम की माने तो उनका कहना है कि उनके द्वारा किए जाने वाले नीलामी का हिस्सा कोई भी बन सकता है, जिसमें इसमें शामिल, जिसको इसमें शामिल होना है वो ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर देकर इसमें शामिल हो सकता है। ऐसे में सरकार को काफी ज्यादा फायदा हो रहा है बिहार में शराबबंदी की वजह से। शराबबंदी की अगर बात करें तो साल 2016 से ही बिहार में शराब पीना और बेचना गैर कानूनी है, लेकिन इसके बावजूद भी लोग मानने को तैयार नहीं, चोरी छुपे शराब पीते हैं और बेचते भी हैं। तस्करी का मामला भी एक और बढ़ता जा रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ सरकार को करोड़ों करोड़ों का फायदा भी हो रहा है। जिस कड़ी में अब 8 करोड़ की कमाई बिहार सरकार ने सिर्फ शराब से 2 महीनों में की है। बाकी अब आप क्या कुछ कहना चाहते हैं इस पूरे मामले को लेकर कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। कैमरा हैंडल ओम प्रकाश कर रहे थे और मैं आपके साथ वंदना। धन्यवाद।